परिछ पनिक नहीं करने के लिए तो है के पुर्ण suburbs करते हैं के आधि मुझी अंड़ां खरी तो अमरेत प्रहित्पुर्भु के मुझे अभी बहुत सारा हुक्त आकर दिखेर है तो आखम थोडा जगा से रहनाओना और सारे बकारder बहुत थे को आधिator तो पीचे इंद्वा जोगर है नहीं हरे पिश्टा हरे पिश्टा हमें जोगर हैं यहां यहां ऑन पिश्टा मिलोवर हरे ग्याशन है कर दोगर हरे ऑन डाक कर दो पिश्टा जोगर है तो मिलोगर है झाचा है करेंग कर दो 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 The शुमाक कर दो कर दो कर दो । आकनि स्वाल्न present दो कर दो स्रीश स्प्राइर कि ऐस थाग पर शम्लाय के शुड़ का मोर्ष नुड़ करनाद्री मुट्रीकि नुड़ाद्री के हुड़ाद्री प्रृश्य व्टिछ निए। यह करेखी अ पकाट। हरे रामा हरे रामा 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 अरे बारे आरे रीक्रिष्णा अरे था अरे था अरे अड़े रामाह। अड़े रामाह। राम रामाह। अड़े बाले। अड़े किश्लाभाई। संद्याकाल का समय है हमारे श्री ब्रिंडावन धाम में राधारमनलाल मंदिर गोपाल भट गोष्वामी के प्राणधन श्री राधारमनलाल ये पावन मंदिर में राग कीरतन होता है राग कीरतन अर्था 2400 घंटे प्रभू को भिन भिन शास्त्रि संगीत के रागों से सजाना और संद्याकाल में बिहाग राग का विशेश मात्व है वैसे राधारमन को बिहाग राग अत्यंत प्रिय है इसलिए सब भोग के पद सब भिहाग में होते है और ये भिहाग में है तो राधारमन के संटोष के लिए संद्याकाल में हम सब एकत्रित हैं यहां राधारमन लाल के प्रांगन में स्री ब्रंदावन धाम में तो पूरे भाव से गाएंगे Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare सब प्रेम से काई है Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 करिष्ण गर्झ राइब करिष्ण रखलय। राधारमनलाल की मुझति प्रशा आती है। प्षिश्ना आप और थी सिंह बागशिंजू Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Hare, Hare Hare Hare, Hare Krishna, Hare Hare Hare, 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 Hare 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 राधारमन मंदिर केवल राग नहीं अनुराग की भूमी है और पूने क्षेत्र भी अनुराग के साथ-साथ ऐती हासिक द्रिष्टिकोंड से राग की भूमी है यहां शास्त्रिय संगीत पलता है तो चलिए पूने और राधारमन को मिलाते हैं राग और अनुराग से Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna, Hare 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 Rama, Hare Rama, Hare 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 तरेक्रिष्ण वर्याध् वर्याध् अृष्ण वर्याध् करक्रिष्णाओ शार्टि वजया करेक विष्णाओड्सन् में थे आपार्टिंगि आप करेंग अधिए नियुडंग् झनाओड़िंग्धिन आपिएंग्ग्टै, शब्सक्राइम्दूग्षे आपिए पिजिए आपिए प्लिए विए पिए जापने कि उन्मेंग्टतान अबिक्टैस्वे हर दाम हरे लाँ हरे लाँ इस्ट में रड्हाद कॉिस्सिश अ वे लीजरों कहते लाँ हरे लुंऑ शो शोर्री लीजरों सब्सня कर्दा दो कर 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 साथ में गाएंगे कर दो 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 कर एक और बार साथ में rit कंष्णान राव यण सख़ल की मद्ध्वार आपके लगtu प्रक्रिष्णान Hare Krishna Hare Krishna Hare Krishna Krishna Hare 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 नाम नाम खरे, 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 लाजितार रामारी आश्य लामाः, अर्या, रामा मारी आप शैने, धरतराय विभा कर दो वे में, घररता razorी, आप शैने. तो पाल जैजे जे भुझे भुझे कूपभाσι चे रादा रहन हरे गोले के चे रादा रहन हरे गोँंदे जुझा चे गों इदे गोँंप costay गुंदे ले गूमाँचे जजराठारमन हरी गुंदे जजे जय जय राधा रखे हरी दो बिन्द के जय प्रिंचे सब लो राधा जय जय राधा जय जय राधा एक और बाद जय गो बिन्द के जय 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 गोपल जय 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 गोपल जय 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 गोबिन्द के जय जय गोपल जय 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 राधा रखे हरी गोबिन्द के जय जय आधामाला सुखे, तर साफनी मुदी भरी दाले दो में और में। राध् na mand आटिजा जो प्रॉड़ violence। जाज आटो आटेजे यह हु पाजस्के जाटना k सुछ आटना को पारे जाटना kड़ जाटना kशंग लुवाज़ ए राध् na मान आट tu gag। मैं मीशा अरे देते जाटना k〾 आद आद तर फंग रहे भरेरे, हरे राम, हरे राम, हरे राम, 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 हरे रवरे得े, हरे सुझ आध देखेह गोरानीताय गोरानीताय वजित भावन गोरानीताय जया गूर निदाई गूर निदाई भाजिता भा बान गूर निदाई जो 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 नीता एकूर हरी बार, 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 हरी जो करतार वारे हुड़ नाम् संकीरत नमहा यद्निकी श्रील प्रभुभाई लिक ऱ्रीडोल्टी नाम् संकीरत नमहा यद्निकी श्री नाम् प्रिर्भुभाई जिकी गौुर्परिम नंदे Big Hari Bowl for our Kartal Mṛdanga team here first. Not to forget there's a guitar also. And to all the little kids here singing and ecstatically clapping. बिग हरीवाँ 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 कर दो कर दो एक बाइक है MH27D P3640 इसकी भी है बूट राप चरेंगे और आप राप है MH14 FM6332 एक बाइक है MH27D P3640 अरे क्रिश्ण अरे क्रिश्ण अरे क्रिश्ण अरे क्रिश्ण सर्व प्रथम मैं श्रीमान कनाई ठाकुर प्रभू के चरणों में प्रणाम करके प्रारम करूंगा जिन्होंने इतने प्रेम से यहां अमत्रित किया और मुझे लगबग एक दो वर्ष से प्रभुजी बहुत प्रेम से बुला रहे हैं और हमें यहां आकर बहुत आनंद है श्रीमान कनाई ठाकुर प्रभू प्रतिवर्ष अमेरिका आते हैं प्रचार हे तो और कई भक्त वहां उनके प्रचार से उनके आदर्श विवहार से बहुत प्रेणा लेते हैं और यदि एक वैसे तो कई गुण हैं पर यदि एक गुण जो मेरे रिदय को बहुत स्परश करता है और उनके चरणों से यदि मैं प्रार्थना करू कि उसका एक बूंद मुझे मिल जाए वो उनकी नाम के प्रतिरुची नाम के प्रतिनिष्ठा जब अमेरिका आते हैं और प्रचार कारी में लगते हैं कई घंटे बैठे रहते हैं माला लेकर अन्य भक्तों को भी प्रेड़ा मिलती है वो भक्त भी बैठते हैं कभी 32 माला, 68 माला, 64 माला 100 माला पता नहीं है और फिर भी कहते हैं कि नाम मेर उची नहीं है कि इतने दैन्य सोभाव कि इतने वरिष्ट वैश्णव है सुंदर प्रचारक हैं अनुभवी वैश्णव है जिनोंने असंख है मात्रा में इतने भक्तों को प्रेड़ा दी और दे रहें और मैं गवर निताई से प्रार्थना करूँगा कि उनको बहुत लंबी आयू दे ताकि आज इवनों प्रचार करके यहां विस्पोट हो भक्तों का सुंदर भक्तों से भक्तों के भक्ती भाव से निर्मान होकर सुंदर मंदिर स्थापना हो सुंदर सेवा हसर हो हरी कथा हरी कीर्टन हो सुंदर भव्य उत्सव मनाया जाए और आप सब भी आनंद पूर्वक उनके अधिनस्त होकर उनके अनुगत्य में खुब प्रगति करें भागवत पत्पर उन्नती हो ये अभिलाशा ये अपेक्षा ये प्रार्थना करके आज की सत्र को हम प्रारम करेंगे और केवल प्रचारक नहीं वो प्रकांड पंडित भी है लगु सिद्धान्त कौमोदी का अध्ययन करना ये सब के लिए संभव नहीं है और इतने सरलता से उन सूत्रों का पठन करके समरन करके संस्कृत में भी प्रवेश शास्त्र में भी प्रवेश व्यवहार में भी प्रवेश और इतने भक्तों के रिदे में भी प्रवेश धन्यवात दास और आपके छोटे भाई के रूट में हम यहां केवल आपके संतोष के लिए और सभी भक्तों के सेवा भाव से यहां उपस्तित है धन्यवाद ओम नमो भगवते वासुदे वाया आन्यन जलाकया चक्षुरुन मिलितं तस्मे श्री गुरवे नमहा श्री चैतन्या मनो भिष्थं स्थापितं ये नभूतले स्वयं रूपा कदामयं घाथिस्पादांडिकं नमा ओम विष्ण पाराय कृष्ण प्रिष्थाय भूतले श्रीमते भक्ति वेदांत स्वामि निति नामिने नमस्ते सरस्वते देवे वाउरवानी प्रशारिने निर्विशेषा शुन्यवादी पाचात्यदेशतारिने जय श्री कृष्ण चैतन्या प्रभू नित्यानिता श्री अद्वाईता गदाधा श्रीवासाधितो श्रीणिता हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे भरी संख्या में वैश्णव वैश्णवी व्रिंदा जो पस्तित है आप दूर से आये होंगे, पास से आये होंगे, निगडी मंदिर से आये होंगे रेदान चैतन्य प्रुभू को मेरा दंडवत रणाम सभी वरिष्ट वैश्णव वैश्णवी प्रिंद जो आज उपस्तित हैं जो कृपया करके आज पधा रहे हैं आप सबसे अनुरोध है विंती है कि कृपया करके आशिर्वाद, आशीश, प्रार्थना, शुभेच्छा से हमें आज पोशित रखें सही समय पर, सही शब्दों के प्रयोग से, सही भाव से प्रभू की स्तुति हो सके करणिंद्रियों को संतुष्टि प्रदान हो, हमारा अंतक करण का शुद्धी करण हो, हमारी मती, हमारी गती, हमारे पती, के चरणों में रती, के भाव से जागरित हो हमारा चित प्रभू के चरणों में लगे, यही अपेक्षा, यही धेय, यही हमारा साध्य, यही हमारा लक्षे मान कर, आज की हरीकता सेवा को, आप सब की अनुमती से प्रत्ना कर, प्रारम करणगा आज के संध्या कालिन बैठक में, हम चर्चा करेंगे आचारियों की महीमा, वरिष्ट वईष्णव आचारियों की महीमा, श्रीलक कृष्णदास कविराज गोस्वामी चैचने चरितामृत में, भगवान के शुद्ध भक्तों की महीमा गाते हुए कहते हैं, भक्त के नचाये प्रेम, प्रभु के नचाये, आपने नचाये तीने नाचे एक इठाये हैं, कविराज गोस्वामी पात कहते हैं, धन्य है वो शुद्ध वैश्णव, जिनके रिदय में भक्ती का नर्तन होता है, बाहरी द्रिष्टी कोन से ऐसा लगता है कि शुद्ध भक्त कथा कर रहे हैं, कीरतन कर रहे हैं, प्रचार में लगे हैं, विग्रह की सेवा कर रहे हैं, पर अंतो कविराज गोस्वामी पात कहते हैं, इनके रिदय में भक्ती और प्रेम का विस्पोट हो रहा है, इस कारणवश इंद्रियन लग रही हैं सेवा में, ऐसा नहीं कि साधन मानकर साधना काड में टिक चाहिए, अथवा मुझे करना है ये मान करना, शुद्ध भक्तो प्रभु के लिए इतनी प्रगाड प्रिती है, रिदय भर आता है स्नेह से, तो रिदय का जो भाव है, उसका संचार, उर्जा शक्ती का संचार होता है इंद्रियों के चलन से, तो जब नेत्रों से प्रभु का दर्शन करते हैं विग्रह की रूप में, ऐसा नहीं कि करना है इसलिए कर रहे हैं, प्रभु से प्रिती है, प्रभु से प्रेम है, इसलिए मानों नेत्र चंचल हो रहे हैं, जिनसे प्रेम करते हैं, क्यो ना उनका दर्शन किया जाए, जिनसे प्रेम है, क्यो ना करन इंद्रियों से उनकी कथा का शरवन की जाए, तो कविराज गुस्व आचारिय नर्तन करने लगते हैं नृत्य करने लगते हैं और उनके नर्तन को देखकर प्रभु ध्रवी भूत होते हैं उसका मानो प्रभाव पड़ता है प्रभु के चित्त में और प्रभु नर्तन करने लगते हैं और प्रभु के नर्तन को देखकर प्रेम का मानो विकास होन लगता है प्रेम का नर्तन और प्रेम के नर्तन से आचार्य का नर्तन उनके नृत्य से प्रभू का नृत्य प्रभू के नृत्य को देखकर प्रेम का वर्धन और प्रेम के नृत्य से भक्त का नृत्य और भक्त जब नृत्य करता है तो प्रभू का नृत्य कविराज गोस्व शुद्ध भक्त नित्य करते हैं, ये दिखाने के लिए नहीं देखो मेरे स्टेप्स कितने अच्छे हैं, चरण माधुरी का दर्शन कर लो, ऐसा नहीं, वो नर्तन करते हैं क्योंकि रिदय में प्रेम उल्लास का वर्धन है, तो ऐसे शुद्ध वैश्णल की महिमा गाना, मान मंच पर प्रेम भी नर्तन, शुद्ध वैश्ण भी नर्त्य और प्रभू भी उनके प्रेम से मानों बंदे हुए, काराग्रहे वससदा, रिदये मधिये, मधभक्ति पाश है है, बंधला निश्चलसन, बिल्वमंगल ठाकूर कहते हैं, हे प्रभो, छोटी चोरी, छोटा द दंड, बड़ी चोरी, बड़ा दंड, आपने जो चोरी की है, हे कृष्ण, सभी भक्तों के रिदय को, इंद्रियों को, मन को, बुद्धी को, आत्मा को चुराने वाले है, चोरा ग्रगण्य पुरुष, चोर टोली के सर्धार, आप जैसा चोर, न देखा न सुना, धनम चे मानम चे तथेंद्रियानी, प्राणांच रित्वा, ममसर्व मेव, के न आपके हो भीशन, चोर इद्रिक द्रिष्ट श्टूतो वा, न जगत्र ये थी, न मैंने देखा, न तीन भुवन ने देखा ऐसा चोर, मटकी फोड़कर केवल नवनी तस करी नहीं करते हैं, धन हरने लगते हैं भक्त का, बोलो, मन हरते हैं, तन भी हरते हैं, कैसे तन हरते हैं, हमारे ललाट पर पहले तिलक नहीं था, हम सब के ललाट पर तिलक नहीं था, मस्तक पर, प्रभु चोरी करने लगे, पहले ऐसे, फिर कोई आता है ऐसे फिर उर्द्व पुंडरक उपर फिर गुडिय वैश्नव नीचे नासिका परवे और फिर गुरु पुजा में आ जाओ तो भरा भरा जगे भी चंदन से भर जाता है पर वो नहीं यहां का स्थान तो चुरा लिया फिर यहां चोरी करने लगते हैं नर्सिंग आर्थी के समय फिर माला देकर बक्षस्थल रिदय का स्थान चुरा लेते हैं धोती कुर्ता सारी इत्यादी बदल कर बस्त्र वेश भूशा बदल दिये ऐसा चोर अरे कुछ भी नहीं छोड़ते हैं तो दाड़ी और मूझ भी रखते थे फिर प्रभू आ जाते हैं काउंसलर के रूप में और फिर कहने लगते हैं नासिका में तिलक है ये स्थान तो तुमने दे दी और जिवा में नाम है ये स्थान भी दे दी और मद्दे भाग वो भी तो दे दो प्रभू को और देखते देखते अनन्त जन्व के पाप भी प्रभू हर लेते हैं एक नाम मात्र से नारायन नाम नरो नरानाम प्रसिद्ध चवर कथित प्रथिव्याम अनेक जन्मार जिदपाप संचयम कहते हैं प्रभू जैसा चोर केवल नाम के शर्वण मात्र से पाप हरते हैं पाप करने की प्रभृति भी हरते हैं पाप हरना माने पिछले जन्मों में मासा र किया हुआ वो पाप हर लेते हैं अब सामने मास रखो तो भी खाने की इच्छा नहीं है पाने की इच्छा नहीं क्योंकि प्रबृति को भी हर लिए एक होता है पाप को हरना एक होता है पाप करने की प्रबृति को उन्मूलित करके भेग देना सब कुछ हरने वाले है हरी लमंगल ठाकूर आचारे चरन लिखते हैं आप तो इतने बड़े चोर निकले तो दंड भी बड़ी होनी चाहिए कौनसा दंड आपको रिदय रूपी काराग्रव में सदा सरवदा मैं बंदी बना कर बांधने वाला हो छुड़ूआंगो नहीं आपको लाइफ इंप्रिजिनमेंट और प्रभु कहते हैं निट्यम, शाश्वतम शांतम, शाश्वतम, अप्रमेयम निर्वान, शांति, प्रदम प्रभू निट्य हैं तो जीवन अवधी निट्य तो निट्य सदा सरवदा तुम बंदी बन के रहो प्रभू उसी शुद्ध आचारिय इनकी महिमा गाना जिब्भा के लिए सवभाग्य है तीसरे सकंद भागवत के पाचवे अध्याय का शलोक है सारांश यह है जो जीव भगवान से बहिर्मुख हो जाता है सूर्य से बहिर्मुख हो जाए तो छाया पढ़ने लगती है और छाया माने दुख, प्रभु माने सुक, प्रभु माने उर्जा, प्रभु माने ज्यान और जो बहिर्मुख हो जाता है पलट लेता है पक्ष वो अंधकार, अविध्या, माया, दुख, क्लेश इसमें पढ़ जाता है और अनन्त, जीवन इसी में व्यतित होते हैं दुख को सहन तो कर रहे हैं, अनुभव तो करने पर क्यों भुगत रहे हैं कोई नहीं जानता उसका मूल कारण है प्रभू से बहिर्मुखता, प्रभू से श्वास लेते हैं, प्रभू से अन्ज लेते हैं, प्रभू से मैत्री लेते हैं, दिल के धड़कन, रिदय का धड़कन जो चल रहा है प्रभू कराते हैं, रक्त संचार प्रभू कराते हैं, माता पिता प्रभू द देते हैं और हम प्रभू को एक मिनिट भी देने को तयार नहीं इतने अक्रतग्य व्यक्ति दुख का नुभव न करे तो क्या करे और धन्य है वो आचारिय जो इस जगत में आते हैं और हमारे मुख को बहिर मुख से सम्मुख बना देते हैं वरिष्ट वरिष्ण कथा वानी ग्रंद कीर्टन उपदे शिक्षा आदर्ष व्यवहार सदाचार सदविचार प्रदान करके हमें बहिर मुक्ता से सम्मुक्ता ले आते हैं प्रभू रामचंद्र कहते हैं जीव एक बार सम्मुक हो जाए अनंत जन्म के पाप में तत्क्षन भश्म करने को तयार हो नासिक जाकर देखिए हम वहीं से आ रहे हैं प्रसिद राम मंदिर प्रभू ऐसे खड़े हैं इस विग्रव में खड़ इस मुद्रा में खड़े हैं एक हाथ से चरण की ओर दर्शा रहे हैं और दूसरे हाथ से रिदय की ओर ये मुद्रा है कि एक बार जीव मेरे चरण को स्परश कर ले प्रभु राम कह रहे हैं उस जीव को आत्म साथ करके मैं रिदय में धारन करता हूँ प्रभु तो लेकिन गीता बोलकर चले गए हमारी मती नहीं बदली आचारिय जब इस जगत में आते हैं उनके विवहार से उनको प्रत्यक्ष देखकर हमारा चित मानो जो प्रदूशित था अब शुध होने लगता है रामायन से उधारन देख लीजिए मैया सिता अशोक वाटिका लंका में बद्ध है मानो रावन रूपी राक्षस ने मैया सीता का अपरण करके अशोक वाटिका में रख दिया प्रभू राम के प्रत्यक समक्ष ये अपहरण की लिला हुई परंतु एक हनुमान रूपी आचारिय उस महा सागर को लाम कर जाते हैं और सीता देवी को जाकर राम नाम की अंगुटी देते हैं और लंका को भस्म करते हैं और प्रभू राम का आगमन स्वागत करते हैं हम सब सीता स्वरुप उदारन के लिए देख रहे हैं सीता स्वरुप प्रभू से विमुख है हमारे प्रभु राम हैं हम सीता स्वरुप जीव विमुख हैं और दूर बैठे हैं और बीच में क्या है महासागर दुख का और हम यहां बैठे हैं लंकापती रावन माया रूपी जगत लंका के सुरन लंका के अशोकवाटिका भूतल में माया के अधीन कलीकाद हम बैठे हैं यहां सुरक्ठित प्रभु राम हमारे ईश्वर परमात्म वहाँ हम यहाँ और जब आचारिये गुरु रूप में सद्वैश्णव हनुमान के रूप में लांग कर छलांग लगा कर इस जगत में आते हैं और हमें राम नाम के अंगूटी दीक्षा देते हैं सिक्षा देते हैं और हमारे लंका रूपी माया प्रपंच का भस्म कर देते हैं जला देते हैं तभी तो प्रभु आते हैं और सीता को सुरक्षित रूप में स्विकारते हैं शुद्ध वैश्णव आचारियों को इतना मानते थे कि प्रती दिन हजार दंडवत प्रभू को परंतु दो हजार दंडवत वैश्णवों को हम एक दंडवत दो तो फिर नीचे जाओ तो उठने कठीन हो जाता विश्णव में बात कर रहे थे कैम्प मंदिर में दंडवत के विश्णव में सब शौटकट दंडवत होता है आचकल परंतु रगुनाद दास गोस्वामी ऐसे नहीं रिदय में इतना आधर वैश्णवों का स्मरन करते करते वो कहते थे श्रीला रूप गोस्वामी पाद की और फिर एक दंडवत फिर उठते थे श्री सनातन गोस्वामी पाद की इस प्रकार प्रतेक वैश्णव, सद वैश्णव, आचारी वैश्णव का नाम उच्चारण करते करते उन्होंने इस जगत में क्या भेट प्रस्तुत की इसका कृतिग्ज्यता से स्मरन करते करते रगुनाद दास गोस्वामी प्रते एक दिन जुग जुग कर दंडवत देते थे शिला कृष्टदास कवीराज गोस्वामी चैतने चरितामृत में तो कहते हैं वैश्नवों की पद्धूली मानो शिरोधार्य है मेरे मस्तक के लिए मानो मुकुट मनी है कभी राजगोस्वामी लिखते हैं चैतने चरितामरत में वैश्नों के चरणों में स्थित धूली जीवन संपत्ती है इतनी अधूद बात सोचिए सब गंगा देवी में स्नान किये होंगे कभी तो गंगा देवी यमुना में स्नान गंगा देवी जब इस जगत में अवतरित हो रही थी पहले तो स्विकारी नहीं भागीरत राज़ा जब पुकार पुकार कर गंगा देवी को आमंतरन दे रहे थे स्वागत करा रहे थे तो गंगा देवी कही प्रदूशित भूतल स्थन इस थली में या इस थान में मैं अगर आ जाओं तो प्रदूशित हो जाओंगी सब अपना कूडा कच्रा रिदय का जो मल है जो गंदगी है जो अपरात परवर्ती है पाप परवर्ती आकर मुझे में धोलेंगे गंगा देवी कहते हैं मुझे इस जगत में आने की कोई इच्छा नहीं भगीरत राजा कहें नहीं आप आजाएं आप जो चाओं मैं करने को तयार हूँ गंगा देवी पूछती है फिर एक इच्छा है इच्छा ये है मैं इस जगत में आने को तयार हूँ सब को आमंतरन देकर स्नान कराकर पाप से दूशित होने को तयार हो परंतु ये सवभाग्य दे दो कि उनके साथ-साथ वैश्णव, आचारेगन वरिष्ट महंत लोग आकर अपने चरण की धूली मुझ पर अभिशिक्त करेंगे यदि वो मिलने को तयार है इस जगत में नदी बनकर मैं रहने को तयार हूँ यमुना देवी का इतना बड़ा बलिदान गंगा देवी का इतना बड़ा बलिदान सभी नदी सब आध्यात्निक जगत से अवतरित होते हैं और इस जगत में केवल जल रूपी नदी बनने को तयार, इतनी विनम्रता, गंगा में क्या-क्या प्रदूशित वस्तूप लोग नहीं फेकते हैं, कोई प्लास्टिका बैग फेकता है, तो कोई पुश्प फेकता है, कई लोग तो गंदगी फेकते हैं, कई बार तो देर त्याग के देह को फेका जा होंगे, कूडा, कच्रा, फैक्टरी का इंडस्ट्रियल पोल्यूशन, सब प्रदूशन गंगा और जमुना में, गंगा देवी ये सब सेहने को तयार है, प्रभू के चरण को धोकर निकली हुई गंगा, ये सब सेहन करने को तयार है, यदि वैश्णव की पद्धोली मिल ज इश्णव थे, ये सब सोच विचार कर, उन्होंने गंगा में एक बार भी अपना चरण नहीं डुबाया, पुंडरिक विद्यानिदी विनमरता के स्वरूप ये सोचते थे, गंगा देवी को सब दूशित कर रहे हैं, भला मैं अपना चरण डाल कर अनादर भाव से दूश हो रहा है, गंगा देवी रुखी है कि शुद्व वैश्णव आके चरण स्परश करेंगे तो मैं जीवन मेरा पवित्र सार्थक होगा, और पुंडरिक विद्यानिदी सोच रहे हम तो शुद्व वैश्णव है ये नहीं हम चरण क्यो रखें, वैश्णव के पदधूली को जीवन का एक मातर लक्षे मान कर, गंगा देवी जल बनने को तयार है, इस जगत में दूशित होने को तयार है, इतना मानती है वैश्णवाचारियों को रहुगण महाराज, पाच्वे सकंद भागवत में, जब जडभरत से पूछते हैं, सभी शास्त्रों का सार, तो जडभरत कहते हैं, जडभरत कहते हैं, रहुगण महाराज से, सभी शास्त्रों का निचोड सार यही है, न तपस्या से प्रभू मिलते हैं, उसका रतिये नहीं कि तपस्या शिल नहीं होना चाहिए, हमें हमारा कारी करना चाहिए, परन्तु प्रभू केवल तपस्या के बल से प्राप्त नहीं होते हैं, केवल सेवा और पूजा से प्राप्त नहीं होते हैं, ब्रह्मचरिय केवल यदि अनिवारी है ब्रह्मचरिय, पर केवल ब्रह्मचरिय के बल पर प्रभू प्राप्त नहीं होते हैं, केवल ग्रहस्त का प्रभु प्राप्त नहीं होते न चंदसान नईव जलागनी सूरियो उष्टता के धूप को सहने से अत्वा शीतल समय के रात के समय के ठंडक को सहने से प्रभु नहीं मिलते हैं केवल एक मार्क से प्रभु मिलते हैं बिना महत पाद रजोविशेखम केवल महत वरिष्ट वैश्णव आचारिय वैश्णव सद वैश्णव शुद्वैश्णव के चरण में लगे हुए रज से जो अभिशिक्त होता है जो स्नान करता है ऐसे व्यक्ति को प्रभु मिलते हैं यही बात का पुष्टी करन प्रलाग महाराज भी सात्वे सकंद में कहते हैं मही असाम पाद रजोभी शेकम वो तो प्रभु को कह देते हैं कभी इरन्य कशिपों को शिक्षा दे रहे हैं तो कभी सवपाठियों को शिक्षा दे रहे हैं कभी तो नरसिंग देव को शिक्षा रहें कि शीक्सा हमें दे रहें पर नर्सिंग रूर को प्रार्थना करते करते हमें रिफ्लेक्ट हो रहा है शिक्षा ओ तो कहते है महि असाम बाद रजओविशेखम सबाठियों को कहते है कि बीना महिं असाम महत व्यक्ति के चरण कुछापने की अतिरिक्त चरण रज प्राप्त करने अतिरिक्त और कोई मार्ग नहीं सव उत्तम श्लोका महन मुखच्चुतो भवत पदाम भोज सुधा कनानी लग पृत्व महाराज भी इसकी अभिलाशा रखते हैं कि शुद्वईष्णव के चरण मिल जाए चरण रज मिल जाए ठाकूर वईष्णव पद अवनी रसंपद अवनी अर्थत पृत्वी रसंपद पृत्वी की एक मात्र संपत्ती क्या है ठाकूर वईष्णव पद आचारियों की चरण रज अभी प्रशन ये उठता है चरंडरज हम जानते है आचारियों की महिमा भी जानते है पर प्रत्यक शुरूप में आचारियों की सानिद्य ये संगती कैसे प्राप्त हो संग कैसे प्राप्त हो उनकी पदधूली इसे लाभानवित कैसे हो सके कैसे प्राप्त करे पाच मार गए एक एक करके पहला उनकी वानी अथवा उनके ग्रंथ जो वरिष्ट आचारिय वैश्णवों की वानी उपदेश शिक्षा कथा अथवा उनकी द्वारा लिखित ग्रंथों का पालन करता है ये मानना चाहिए उनको उन आचारियों का प्रत्यक्ष सानिध्य प्राप्त है शिला प्रभुपाद जी को एक बार एक न्यूज रिपोर्टर ने पूछा इस संस्था का क्या होगा जब आप इस जगत में नहीं है आपके तिरो भाव के बाद इस संस्था का भविश्य क्या है ये प्रश्ण था प्रभुपाद ने न्यूज रिपोर्टर को प्रश्ण भी पूरा करने नहीं दिया वो रिपोर्टर पूछ रहा था कि इस संस्था का आपके जाने के बाद क्या और प्रभुपाद ने कहा मैं तो कभी नहीं जाओगा और इसी प्रकार प्रभुपाद के जो शिश्य हानिवाई है उन्होंने भी हरी बोल करके प्रभुपाद जी का जैभोश किया प्रभुपाद जी कहे, I am not going to die, I live eternally in my books मानो प्रभुपाद जी के वचनों से, उनके कथाओं से, उनके ग्रंथों में प्रभुपाद जी प्रत्यक्ष आज भी उपस्तित है, आज भी जीनित है जो प्रभुपाद जी कमरे में शिश्यों को प्रत्यक्ष कहते थे ग्रंथों में प्रस्तुत है, यदि कोई उसको पढ़ ले और जीवन में उतारे आत्मसाथ करे मानो वो ही भल है जो प्रभुपाद जी कमरे में एकांत में भक्त को बताए इसलिए श्रीला प्रभुपाद जी के तात्पर्य पढ़ते समय एक नियम बनाना चाहिए तात्पर्य से उपर हमारा नाम लिखे, मेरा नहीं, अपना अपना नाम लिखे जो भी तात्पर्य हम पढ़ रहे हैं, उसके उपर पेंसिल से डियर करके अपना नाम लिखे फिर तात्वरे और फिर उसके बाद लिखें यौर एवर वेल विशर एसी भक्ते विदांतर स्वान और यह हुआ क्या प्रभपाद्वारा लिखित पत्र आपके लिए यदी सोचिए प्रभपाजी द्वारा लिखित पत्र हमें हमारे नाम का मिले हम उसको मानों शिरोधारी जीवन का प्रमुख प्रदान स्थान देंगे प्रत्यक तात्पर ये बसा है हम ये क्यों सोचे ये सब के लिए लिखी गई है और मैं बस एक पाठक हूँ या एक पढ़ने वाला विद्यार्थी हूँ हम ये नहीं सोचना चाहिए प्रत्यक तात्पर ये मेरे लिए है क्योंकि मैं समझ नहीं पा रहा हूँ प्रभुपाजी ने सब में बाटा उसी प्रकार जब हम कथा सुनते हैं प्रभुपाजी के लेक्चर सुनते हैं हमारे गुरु महराजी सब के अपने अपने गुरु वर्य का हम जब कता सुनते हैं हमें ये सोचना चाहिए कि हम फोन में बात कर रहे हमारे गुरु माराज के साथ सोचिए शीला प्रभुपाजी के साथ फोन कॉन्वरिजेशन यदि संभव हो केवल आपको, किसी और को नहीं प्रभुपाजी कॉल किये केवल आपसे बात करने के लिए और हम फोन में बात कर रहे हैं और प्रभुपाजी वहां से बोल रहे हम क्या करेंगे बुक और पैन उठा कर हम नोट्स बनाएंगे और ध्यान पूरवक एकागर चित होकर श्रवन करेंगे बस कथा यही करनी है यही सोचना है कि शिला प्रभुपाजी मुझ से बोल रहा है मेरे गुरु महराज मुझ से बोल रहा है यह मेरे लिए है यह इसके लिए नहीं है ताकि हम समझे और दूसरों के जीवन ने परदोर्श दर्श्री बने अरे हमारे गुरु महाराज तो ये कहते थे प्रभुपाजी तो ये कहते थे ये नहीं मानते ऐसा नहीं अब हो गई गल्ती प्रभुपाजी के कथाओं को सुनकर ये मिरे लिए है यानि ऐसे आत्मसाथ किया जाए तो आचार्य का सामिध्य प्राप्थ है तो ये हुआ पहला नरोतम दास्थाकुर इसी बात को पुष्ट करते हैं जो हम प्रत्यक दिन गाते हैं गुरु मुखा आगे नरोतम दास्थाकुर लिखते हैं गुरु मुखा पद्मबाख्या गुरु के श्रीमुख से निकली उपदेश शिक्षा अथ्वा हस्त कमल से निकली वी ग्रंत चित्ते ते करिया आई किया मेरे जीवन का एक मात्र वांचा अथ्वा एक ही इच्छा है कि मेरा चित्त और गुरु की वानी मिश्रित होकर एक हो जाए यदि ये भाव हो तो उत्तम है गुरु सानिध्य प्राप्थ है एक बार मायापुर मंदिर की कथा है एक पुजारी पुजारी रूम में थे एक वरिष्ट गौडिय वैश्णव आए वयो बृद्ध थे हाथ में back to Godhead ग्रंथ लेकर अथवा मैगजीन लेकर उस पुजारी के कमरे में आए और पूछने लगे आप सब स्वामी प्रभुपाद के शिश्य है क्या तो विदेश से भक्त थे विदेशी देयधारी भक्त थे उन्होंने कहा yes we are all disciples of श्रील प्रभुपाद how can we serve you आप कौन है हम सब उनी के शिश्य है आप बताईए तो ये वरिष्ट गौडिय वैश्णव बता रहे थे हम अद्वाइत भवन अद्वाइत आचारिय का जो घर है शांतिपूर में वहां के विग्रस में स्थित सेवा स्थित हम पुझारी है अब ये कहने लगे बहुत बर्ष पहले की बात है हम लगबग पचास साल से सेवा कर रहे हैं महाँ विग्रे की हम वहीं सेवा करते आए हैं और सालों साल करेंगे कई साल पहले जब हम सेवा कर रहे थे तो एक ग्रहस्त आते थे और एक स्थान में बैठ कर दुपेर में दो दो तीन तीन चार चार घंटे माला घुमा कर नाम जबते थे ये पुझारी कहने लगे किनी से बात नहीं करते थे ये ग्रहस्त किनी से बात नहीं करते थे एकांत में बैठते थे अद्वईत भवन में जहां अद्वईत आचारिय नित्यानम्द प्रभू और चैतन्य महाप्रभू आते थे विश्व प्रचार का जो भी जो भी योजनाई होती थी अद्वईत भवन में होती थी तो ये पुजारी कह रहे हैं एक ग्रस्त आकर एक स्थान में प्रत्य एक दिन आकर दुपेर में बैठते थे और दो-दो-तीन-तीन-चार-चार घंटे नाम जबते थे गम भीर चित्त होकर किनी से बात नहीं करते थे ये पुजारी कहते हैं उनके मुखवृत्ती से फेशल एक्स्प्रेशन से ये पता लगता था कि बहुत प्रार्थनात्मग भाव से नाम जब रहे कई साल बीद गए ऐसे आ रहे हैं पुजारी कए हम डरते थे उनसे बात करने के लिए क्योंकि इतने गंबीर भगत किनी से बात नहीं करते थे केवल نाम जबते थे बोले फिर कई साल आये नहीं फिर कई साल बाद उसी स्थान में देखो तो एक सन्यासी बेटे थे और हम ध्यान को रोग देखे ये सन्यासी दुपेर के समय जिस प्रकार वो ग्रहस्त जबते थे उसी प्रकार उसी शहीरी से अब ये सन्यासी बैटकर उसी गंविर्था अथवा अधिक गंविर्था से अब नाम जब रहे हैं अब तो नाम जबते समय अश्रूपात हो रहे हैं तो पुजारी आये साहस किये बुले सन्यासी जी कहीं आप वही ग्रहस तो नहीं कहीं सालों साला आकर जबते थे तो सन्यासी जी बुले हाँ तब मैं ग्रहस था अब मेरा नाम भक्ति वेदानत स्वामी प्रभुपाद है भक्ति वेदानत स्वामी है पुजारी कहते हैं आप सालों साल ग्रस्त होकर यहां नाम जबते थे हम डरते थे आपसे हमें बात करने की इच्छा होती थी परन्तु इतने गंभीर चित्त से आप जबते थे और अब आप सन्याजी हैं अब तो रो रो कर जब रहें क्यों चित्त में क्या चल रहा है क्या सोच विचार में लगे करो मैं बुढ़ा व्यक्ति शरीर में सामर्थ नहीं शक्ति नहीं मुझे ये भी नहीं पता कि समुद्र लांग कर पार करके इस जल जहाद से मैं उस पार जा भी पाऊंगा कि नहीं ये भी नहीं पता और वहाँ जाओं तो भी किनी को नहीं पैचानता मैं क्या करूंगा वहाँ परन्तु गुरु महाराज की आज्या हुई है मेरे गुरु महाराज प्रभुपाजी कहते हैं उस पुझारी से मेरे सपने में आए और ऐसे ऐसे इशारा कर रहे थे तो हम समझ नहीं पाए आगे आओ आओ मेरे पास इस प्रकार तो प्रभुपाजी कहते थे सपना कई बार सपना खंढीद होता था तूट जाता था तो हम उड़ जाते थे फिर बारं बार वही सपना ऐसे फिर मुझे समझा मेरे गुरु महराज मुझे कह रहे है तुम आओ सन्यासी बनो छोड़ दो सब कुछ प्रपन छोड़ कर आ जाओ पूरे विश्व में प्रचार करना है आ जाओ अब इन पुजारी को प्रभुपा जी कह रहे है कल जल्दूत नाम कर जल्द जहाज में मैं जाने वाला हूँ कल और पता भी नहीं मैं जीवीत रहूँगा की नहीं मैं आखरी बार आया यहां अद्वईत भवन रो रोकर पुकार रहा हूं अद्वईत आचारिय से जिस प्रकार नवदीब क्षेत्र जो भक्ति हीन था वहां आपने महाप्रभू का मानो प्रादुर्भाव कराया उस प्रकार अमेरिका रूपी नवदीब जो भक्ति हीन है मैं अद्वईत आचारे से प्रार्थना कर रहा हूं कि वहां भी भक्ति का प्रादुर्भाव हूँ अब कई साल बाद कई साल बाद विदेश से भगत, धोती, कुर्ता, इत्यादी, शीका धारी, कंठी धारी, माला धारी, अध्वाइत भवन में बैटके जब रहें उसी स्थान में जहां प्रभुपा जी बैटकर जबते हैं और ये पुझारी देखे, कभी देखने में नहीं आया, गवडिय वैश्णव विदेश क्षेत्र से आके इतनी सुन्दर तरीकी से जब रहें और वही स्थान में जहां स्वामी जी बैटते थे, तो जाकर उनसे पूछे, आप कौन है? तो वो बैक टू गॉड़िट निकाले, बोले कि आपको हम बैक टू गॉड़िट देने आये हैं, बुग डिस्ट्रिबूशन स्कोर बढ़ाने तो पुझारी जी लिए और खोले, पन्ना पलटने लगे तो स्वामी जी का फोटो बोले ये स्वामी जी आप पहचानते हो, ये सब शिश्ये बोले हम उनके शिश्ये हैं तो पुझारी अब ये बैक टू गॉड़िट लेकर मायापुर मंदिर आए, गोशित करने के लिए आपके प्रभुपाजी को हम ग्रहस्त जीवन से जानते हैं वो अपने गुरु माहराज के उपदेश वानी से आत्मसाथ होकर, एक होकर, तल्लिन होकर कृष्ट शक्ती बिना नहीं तार प्रवर्तन, जगत का प्रिवर्तन ऐसे नहीं किये अपने गुरु माहराज के वानी को आत्मसाथ करके, तल्लिन होकर, चित्त एक होकर पूरे जगत में अपने गुरु महाराज का प्रभाव प्रसार करा रहे हैं तो आचारियों के संग का मानो पहला मार्ग क्या है किस प्रकार से हम आचारियों का संग ले सकते हैं प्राप्त कर सकते हैं उनकी वानी अथवा उनका गरंद अब दूसरा मार्ग उनके द्वारा स्थापिद विग्रहों की सेवा करके जो शुद्ध वैश्णव होते हैं वो प्राण प्रतिष्ठा करते हैं प्राण प्रतिष्ठा आर्थ, एक आर्थ तो ये हुआ कि विग्रह में अष्ठदातु-पंचितातु-इत्याधि में, प्राण संचारित करना, प्रतिष्ठित करना। दूसरा आर्थो ये है शुद्ध वैश्णव के प्राण कौन है कृष्ण अपने ही प्राण को रिदैज निकाल कर व्यक्तिगत रूप में मूर्ती में प्रतिष्ठित करना मानो प्राण प्रतिष्ठा अपने ही प्राण कृष्ण को गोर्निताय को प्रतिष्ठित करना उनका चित लग जाता है उन विग्रों में। ऐसे विग्रों का जब कोई सरलता से सेवा करे, स्मरण करे, चिंतन करे, उनसे प्रार्थना करे, तो उनी आचार्यक की संग प्राप्ति का लाब होता है। जब कोई जाकर दर्शन करता है, तो कौन से आचार्यका स्मरण होता है। श्रील रूप गोस्वाम, इसलिए गाते भी हैं। जय राथा, गोगिंदे राथा, गोगिंदे राथे। उसी प्रकार जब राधा दामोदर ब्रंदावन जब दर्शन करते तो किनका स्मरण होता है जीव गोष्वामी और राधा रमनलाल गोपाल भट गोष्वामी गोपाल भट प्राणधन हे गोपाल भट प्राणधन हे गोपाल भट प्राणधन हे श्रीलर गोपाल भट प्राण आचारिय द्वारा स्थापेत प्रतिष्ठित विग्रे की जब सेवा हो तो उन विग्रे के साथ साथ उन इष्ठ के साथ साथ आचारिय भी वहीं स्थित है जिस प्रकार राम प्रभू राम का स्मरण हनुमान की बिना हो नहीं सकता और हनुमान का स्मरण प्रभू राम भक्ति की बिना हो नहीं सकता प्रलात का स्मरण तो न भी आचारिय की संगति या सानित द्यचरंड जानित द्यहम प्राप्त कर सकते हैं यदि उनके द्वारा स्थापित विग्रह की सेवा हो इस संदर में मुझे विशेश स्मरन होता है श्रिला गौर्गोबिंद महराज का श्रिला गौर्गोबिंद महराज बाल्य काल से आसक्त थे अपने गोपाल जीव विग्रह से बाल गोपाल जी थे उनको गोपाल जीव कहते थे अर्थात प्राणधन जीव जैसे बाल्य काल में तो ऐसी भी कथा आती है कि ब्रजबंदु मनिक अर्थात गौर्गोबिंद महराज बाल्य काल में भाग भाग कर अपने गोपाल जी के साथ खेलते थे कई बार प्रांगन में देखो तो एक बालक है शाम बरनी ये बालक कोई नहीं जानता कहां से आया ये बालक प्रांगन में भाग रहा है गौर गोविंद महाराज के साथ ब्रजबंदु मनिक के साथ और जब ब्रजबंदु मनिक ठक जाते हैं ये बच्चा भी अद्रिशे हो जाता है मंदिर में प्रवेश दर्वा जब खोलो तो केवल बिग्र बाल्ली अवस्था से उनके तिरोभा वस्था तक श्रीला गौर गोविंद महाराज प्रतिक्षान गोपाल जीव का स्मरण करते थे श्रीला गौर गोविंद महाराज मायापूर में थे और ये श्रीला भक्ति सिद्दान्त सरसोदी ठाकुर का आविर भाव दिवस्था लगबक तीस साल पहले की बात है अठाई साल पहले की बात है श्रीला भक्ति सिद्दान्त सरसोदी ठाकुर की आविर भाव दिवस और मायापूर क्षेत्र संध्या काल का समय श्रीला गौर गोविंद महाराज अपने कमरे में दर्शन दे रहे थे कहीं भक्त आ रहे थे प्रशन पूछ रहे थे कमरा भर चुका श्रीला गौर गोविंद महाराज प्रशन उत्तरी ले रहे थे और एक भक्त ने पूछ लिया श्रीला गौर गोविंद महाराज से महाराज जी जब राधारानी और कृष्ण सौ वरस के बिरह के बाद कुरुक्षेत्र में जब पुनर मिलन हुआ और उनकी दृष्टी नेत्र एक दूसरे पर पड़ी तो उनके रिदे में क्या भाव उम्डा यदि इनका आप विस्तार कर सके तो श्रीला गौर गोविंद महाराज प्रारंब किये और कहते कहते कथा का जो सार है वो गौर लिला तक पौँच गई वो ये कहने लगे कि राधारानी की विरह भाव को देखकर कृष्ण प्रार्थना कर रहे थे कि कब मैं राधा बन सकूँ और इन विरह सात्विक विकारों का मैं प्रत्यक्ष अनुभव कर सकूँ इसलिए गौर अवतार के रूप में अवतरित हुए और वही कृष्ण कुरुक्षेत्र के जगनात के रूप में है और गौर गोविंद महाराज कह रहे थे रध्यातर प्रसंग में जगनात पूरी रूपी कुरुक्षेत्र में राधारानी के भाव भावित महाप्रभुन रित्यकर रहे हैं और विरह रूप में कृष्ण जगनात के रूप में उपस्तित हैं और जब रत्यात्र प्रसंग में जगनात और चैतन्य महाप्रभू के परस पर दृष्टी मिली मानो कुरुक्षेत्र का स्मरन हुआ जब राधा और कृष्ण एक दूसरे को सौ साल के बिरह के बाद सम्योग होकर प्रत्यक्ष अनुभव करके देखने लगे गौर गोईन महाराज ऐसे विस्तार कर रहे थे तब प्रेम के विकारों के कारण वानी गदगद होने लगी वानी गदगद होने लगी स्वेत बिंदू से शरीर लत्पत हो गया पुलक होने लगा वैवरन होने लगा अर्थात शरीर की कांती परिवर्थित होने लगी वानी गदगद और अश्रुपात और गौर्गविंद महराज कहने लगे मैं इसके आगे कुछ बोल नहीं सकता किरतन करो और सब भक्त आश्चरिचकित होगे कोई भक्त में इतने विकार देखने नहीं मिलता केवल कृष्ण कथा के अभिनीवेश में आवेश में ऐसे विकार स्पूर्ती कहने लगे इसके आगे वानी बोल नहीं पारी हम बोल नहीं सकेंगे आप किरतन करो भक्त किरतन करने लगे गौर्गविंद महराज रोते रोते कहते हैं गोपाल की छवी लेयाओ मेरे गोपाल की छवी लेयाओ गोपाल जीव लेयाओ गोपाल जीव की छवी जिनको बाल्य काल से स्नेह का स्नान कराया अपने रिदय के स्नेह के पंचामरत से स्नान कराया उन गोपाल जीव के प्रतिक छवी को देखकर गौर गोईन महराज करें हा गोपाल और शरीर पूरा हुआ दाट वस देट भगवान कहते हैं अन्तकालेच मामेव स्मरन मुक्तवा कलेवरम स्मरन मात्र करने से याती न अत्रसम्षयर ऐसा भक्त मेरे धाम लोटता है इसमें कोई संशे नहीं उतो मानसिक्सतर की स्मरन की बात हो रही है और यहां कथा भी चल रही है वानी से शरीर से पुलक भी हो रहा है मन से ऐसा अवेश काये नवाचा मनसेंद्र ये इरवा बुद्ध्यात्मनावा प्रकृते स्ववावत हम तो बोल लेते हैं आर्ती के अंत में परन्तु इनों ने तिरोभाव के अंतक्षन में इसका प्रदर्शन कराया हम सब पता भी नहीं मृत्युकाल में कहां होंगे कोई पास होगा अभी नहीं की नहीं होगा पता नहीं पता नहीं कौन से अस्पताल में होंगे अत्वा घर में दिल का दोरा होगा पता नहीं कैसी वस्ता होगी हम सब की परन्तो जैसा हमारा अभी का स्थर है ये दुरलब अती दुरलब लग रहा है यहां से कि कृष्ण विरह विकलता से प्रांट छुट जाए जब वईदे राजों ने बाद में शरीर को देखा शरीर में कोई दिल का दोरह कभी निशान नहीं था डॉक्टर बाद में देखकर शरीर को देखकर बोले पता नहीं मृत्यू का क्या कारण है डॉक्टर पकड़ नहीं पाएंगे मृत्यू का कारण पकड़ नहीं पाएंगे मृत्यू का कारण क्योंकि ये मृत्यू नहीं था ये तिरोभाव था और तिरोभाव इसलिए हुआ क्योंकि कृष्ण विरह वेदना से दग्द थे तो अब मुझे बताईए जब उन गोपाल जीव भी ग्रह का कोई सेवा करे उन गोपाल जीव का स्मरण करे क्या शिला गौर गोविन माराज प्रत्यक्ष नहीं है महाँ प्रत्यक्ष है कोई भी सद्वैष्ण द्वारा स्थापित विग्रह की सेवा स्मरण हो प्रार्थनात्म भाव से स्मरण हो उन विग्रह के चरणों में वो आचारे स्थित है तो कितने बात हम सीखे अब तक पहला वानी अथ्वा ग्रंथ दूसरा विग्रह अब तीसरा मर्ग जिससे आचारे से हम जूड सकते हैं उनके तदिय से तदिय माने उनके द्वारा प्रयोग किया गया वस्त्र किनी सादु की कमंडलू अथ्वा किनी की कंठी माला, किनी की जप माला यदि इनका दर्शन हो सादु महीं है यह सब शास्त्र प्रमानित हैं हम जो कह रहे हैं श्रीपाद रामानुजाचारिय की जीवन में सत्य घटना आती है श्रीपाद रामानुजाचारिय एक स्थान से दूसरे स्थान यात्रा कर रहे थे यात्रा में उनके साथ उनके शिश्य थे दाशे रती अब श्रीपाद रामानुजचारे ने शिश्षी से कहा हमारे जो भी विग्र हैं इनको साथ में बांध कर एक पोटली बना कर अथवा एक बैग बना कर यात्रा में ले जाए रामानुजचारे ने स्पष्टवानी ये कही हमारे जो भी विग्र हैं पूजनिय विग्र इन सब को साथ लेकर अनुरोध है बच्चे यदि यात्रा कम करे तो यदि वरिष्ट संभाल पाएं इसको कथा में बाधक नहीं होना चाहिए क्या कह रहे थे विक्षेप हुआ श्रीपाद रामानुजचारे अपने शिश्य से कहते हैं जो भी विग्र है इन सब को साथ लें क्योंकि यात्रा के लिए प्रस्थान कर रहे हैं तो हमारा कर्तव्य के सब हमारे इश्ट साथ में हो पता है दाशरती क्या करने लगे हैं लक्ष्मी नारायन के विग्र जो हैं जो श्रीपाद रामानुजचारी के इश्ट हैं उनको रखे साथ साथ श्रीपाद रामानुजचारी के पादुका को उठा कर रख दिये श्रीपाद रामानुजचारियत देखें बोले ये क्या कर दिया तुमने लक्ष्मी नारायन की विग्रे के साथ-साथ मेरी पादुका रख दी ये मुर्खता हुई शिश्य अपने शिश्य अभीमान में स्थित होकर कहते हैं अज भ्वर आपी ने तो कहा कि सब विग्रों को साथ में रख दो लक्ष्मी नारायन आपके विग्रे हैं, आपकी चरन पादुका मेरे विग्रे हैं कहते हैं आपके चरन धूली लगने के लिए प्राप्ट करने के लिए हम लालाईत हैं हम भागते हैं चरण धूली मिल जाए और ये पादुका तो अध्भुत्षो भग्यवान वो भागता नहीं आप जाकर रख देते हैं जंकर आचारे ने तो पूरा नमो नमश्री गूर भ्याम गूरु चरण की बंदना नहीं गूरु चरणों में स्थित पादुका की बंदना श्रीला प्रभुपाजी ने 1973 में अपने एक शिश्य को गेरवा वस्त्र भेट दी सैफरन क्लोथ वो भग्त पूछे प्रभुपाजी से इस विश्य में आप बताएं हम इसको कैसे महापूर्ण भाव से जीवन में पूजा कर सके अथवा प्रयोग कर सके श्रीला प्रभुपाजी ने कहा अंग्रे जी में जब कोई वरिष्ट वैष्णव शुद्ध वैष्णव अपने तदी अर्थाथ वस्त्र इत्यादी की भेट प्रदान करता है तो यह दुरलब है यह सवभग्यवान को ही प्राप्त है तो वो शिश्ष्य आज भी प्रभुपाजी के उस गेरवे वस्त्रों को धारन करते हैं अर्थाद रखते हैं पूजा करते हैं तो यह हमारा मूल भूत सिध्धान्थ है कि गुरु द्वारा प्रभुपाज द्वारा आचारियों द्वारा जो पादुका है अत्वा जीव गोश्वामी हरिदास ठाकुर के जपमाला है वरिष्ट वैष्णों की कंठी है इनके दर्शन करने से हमें प्रतेक्ष उन आचारी का स्मरण होता है संग प्राप्त होता है दन्या है प्रभुपाजी की शिश्यन प्रभुपाजी के तिरोभाव के बाद उन्होंने यथा रूप प्रभुपाजी के सबी तदियों को ब्रंदावन मंदिर में जब आप प्रभुपाज हाउस में प्रवेश करेंगे वहां मेमोरियल बनाकर उन्होंने स्थापिद किय देखे कितनी सुंदर बुद्धी है क्योंकि हो सकता है जब आचारे तिरोभावित हो गुरू तिरोभावित हो तो उनके पादुका, उनके बस्त्र, उनकी जपमाला बट सकती है और उसका महत्वक्तम हो सकता है परंतु धन्य है वो शिष्य, बुद्धिशाली शिष्य जो प्रभपाजी के तिरोभाव के बाद भी उनके सभी तदियों को यथा रूप वहां प्रस्तुत किये ताकि आज भी हम जा सकते हैं और प्रभपाजी के चस्मे, प्रभपाजी का पेन, प्रभपाजी के भिन-भिन तदियो तदियो माने उपियो किये गए वस्तुत उनका दर्शन कर सके तो ये तीसरा पहला वानी अथ्वा गरंद दूसरी बात जिस कमरे में, जिस कुटिया में, जिस कुटीर में वो भजन किये हैं अर्थात उनका भजन कुटिर वहाँ प्रवेश करना अथ्वा वहाँ यात्रा करके वहाँ बैटकर नाम जबना ये उतना ही महत्वपूर्ण है जितना उन आचारे की चरण सानिद्य में यदि जब हो इसलिए जब हम यात्रा के लिए जाते हैं ये अनिवार ये है महत्वपूर्ण है इसका विशेश गुरुत्व है हमारे संप्रदाय में और सभी वैश्णल संप्रदाय में जो सिद्ध महापुरुष रहे हैं उनकी भजन स्थली में जाना प्रार्थनात्मख भाव से जुकना कोई प्रपंच की बाते न करना एक वरिष श्रिला प्रपाद की शिश्य यात्रा ले जा रहे थे गोवर्धन में और वहाँ वो यात्रा कर रहे थे और उनके जो अनुयाई थे वहाँ जाकर मंदिर का मैनेजमेंट डिसकस कर रहे थे गोवर्धन में यात्रा के समय और वो गुरु कहने लगे कितने जन्मों के ब्रह्मन के बाद एक मानव शरीर प्राप्त हुआ कितने मानव शरीर के ब्रह्मन के बाद एक भक्त शरीर प्राप्त हुआ कितने भक्त शरीर के ब्रह्मन के बाद भक्त संग प्राप्त हुआ और वहां से होकर ब्रिंदावन धाम में गोवर धन में परिक्रमा करने का सवभाग्य हुआ और आप लोग यहां आकर भी वहां का डिसकर्शन कर रहें वहां की चर्चा कर रहें वो महराज कहे, केवल जब करने का अधिकार है माउन धारण करके परार्थनात्मक भाव गंभीर चित्त हो कर परिक्रमा लगाओ क्योंकि गिरिराज गोवर्धन की परिक्रमा में अनन्त सादू संत आचारिय भिन्बिन संप्रदाय कि उन्स सब की बैठक उन्स सब का भजन कुटीर है हमेश स्मरन है जब हम हमारे गुरु महारज के साथ गिरिराज गोवर्धन गये थे हमारे महाराज ईशिलर अधागोईन महाराज मुझ से कहने लगे गिरिराज गोवर्धन में ये गोविंद कुंड के सट पे था उस दिशा में मादवेंद्र पूरी का बैठक है और इस दिशा में महाप्रभु श्रीपाद बल्लभाचारे जी की बैठक है गुरु महाराज मुझे कहने लगे जब मैं पहले बार ब्रंदावन आया ये महाराज जी के बचन है जब मैं पहले बार ब्रंदावन आया प्रत्य दिशा में मैं देख रहा था महाप्रभु की बैठक प्रभ्रजवासियों से विचार विमर्शुवा चर्चा हुई तब उन्होंने कहा ये महाप्रभु श्रीपाट बल्भाचारी जी है पुष्ती मार्क संपरदाय के प्रमुक आचारिय हम सब के लिए प्रमुक आचारिय श्रीपाद बल्लभाचारी जी का एक पत्र भी है कि we are all respectful followers of श्रीपाद बल्लभाचारी जी इतना कि पहले सकंद के पहले अध्याय के पहले श्लोक तात्पर्य में श्रीपाद बल्लभाचारी जी की सुभोधनी टिका भागवत के विध्यर्दियों को पठन करने योग्य है तो मेरे गुरु महाराजी कह रहे है कि मुझे पता चला ये श्री महाप्रभू श्रीपाद बल्लभाचारी जी की बैठक है और फिर संशोदन करके पता लगा केवल बैठक अर्थवा यहाँ बैठे नहीं है बैठक का अर्थ है यहाँ बैठकर भागवत की सब्ता हुई है विशेश विशेश स्थान जहां बैठक शब्द है महाराजी कह रहे थे यह केवल ऐसे नहीं कि आये और बैठे और चले गए यह वहाँ है वो स्थान है जहां भागवत को लेकर बैठा गया और आचारी वहाँ बैठकर साथ साथ दिन भागवत की व्याक्या किये हैं तब जाकर वो बैठक गोशित होता है तो किनी आचारी की बैठक, भजन कुटीर, भजन स्थली यहाँ जाकर प्रार्थनात्मग भाव से जुकना और स्मरन करना कि उन्होंने हमारे जीवन में इतनी बड़ी बेठ, इतनी बड़ी योगदान उनका रहा है उनके सभी आचारियों की उनकी वानी, उनके श्लोक, उनके गरंत, उनके टीकाएं, उनकी कथाएं उस थान में बैठ कर विचार करने योग्य है इससे भक्ती उर्जा संचारित होती है रिदाई में स्मरन मात्र करने से जाहां होईते बिग्ननाश अभिष्ठ पूरण ग्रंतेर आरंबकरी मंगलाचरण हरी गुरु वैश्णव तीनेर स्मरण तीनेर स्मरण होई विग्न विनाश अनायासे होई नीजबांचीत पूरण कविराज गुष्वाइपात कहते हैं शुद्वैश्णव, हरी और गुरु जनो मानो सभी भक्त उनमें भी विशेश गुरुतुल्य वैश्णव और भग्वान इन सब के हरी गुरु वैश्णव तीनों का स्मरण करने मात्र से विग्न विनाश अनायास, भक्ति पत्में जो गति रोदक बाधाएं हैं, ये उनमूलित होती हैं और सभी सिध्धी प्राप्त होती हैं श्रीपाद आइंद्र प्रभु ब्रह्मचरी आश्रम में 25 साल विशेश करके 24 साल एक ही कमरे में बैटकर भजन किये वर्णावन में अब वो कमरा नहीं रहा क्योंकि गुरुकुल बिल्डिंग को तोड़ना पड़ा क्योंकि काथी पुरानी हो चुकी है इमारत कहने का उद्देश ये है वरिष्ट वैष्णव जहां भजन करते हैं वहां जाकर यदि दो माला हम चब पाएं और उनसे प्रार्थना करे तो उनकी चरण सानिद्य प्रावत है इसलिए श्रीला प्रभुपाद जी का क्वाटर्स मंदिरों में पाया जाता है प्रभुपाद क्वाटर्स जुहू मंदिर में है हमारे अटलंटा मंदिर में है प्रभुपाजी बैठे हैं वहां आकर आज भी वो कमरा है जहां प्रभुपाजी रहे और ब्रंदावन में तो कहना ही क्या प्रभुपाजी लंडन छोड़कर भाग कर आये उस कमरे में देहत्या के समय तिरोभाव के समय आज भी भक्त जाते हैं प्रभुपाद हाउस कहते हैं सब गए हैं ब्रंदावन में ये जानना है ये केवल इमारत नहीं है ऐसा नहीं कि चलो सब भक्त जा रहे हैं मैं नहीं जाओंग तो उनको लगेगा कि प्रभुपाजी के चरुणों में आस्ता मेरी कम है ये भाव किसी को प्रूव करने के लिए नहीं जाना है मन में ये सोचना है ये वो पवित्र स्थान है जहां प्रभुपाजी रहे हैं और अंतिम ख्षन तक भागवत की टीका का मानो व्याक्या किये है एक वरिष्ट भक्त मुझसे कह रहे थे जब वो इसकौन संस्था जोईन हुए कई साल पहले तो उनके मन में ये संशय था सब भक्त कहते थे प्रभुपाजी अंतिम ख्षन तक भागवत की का व्याक्या करते थे और वो वीडियो भी पाया जाता है यूट्यूब में आप सब देखे होंगे प्रभुपाजी लास्ट मॉमेंट्स तिरो भावित होने के थोड़े दिन पहले तक दशम सकंद के तेरवे अध्याय की टीका तात्त पर ये व्याक्या दे रहे है और परम्पुजय जायद्वाइत महराज और अन्य वरिष्ट सब डिक्टो फोन लेके रेकॉर्ड कर रहे हैं तो ये वरिष्ट वैष्ण मुझसे कह रहे थे जब मैं ये संस्था में सम्मिलित हुआ तो मन में ये संशय था कि प्रभुपाजी अंतिम ख्षन तक व्याक्या भागवत का दे रहे हैं इसको मैं कैसे समझ पाऊ अन्य शिश्वों को भी तो बता सकते थे कि तुम व्याक्या दोगी ये भ्यक्त नए थे संस्था में तो ये सोच रहे थे आचारिया अंतिम ख्षन तक भागवत व्याक्या क्यों करे परंतो ये प्रश्ण की ने को पूछ भी नहीं सकते हैं उनको लगा ये अपराद वाले प्रश्ण हैं तो कैसे संशयात्मक भाव से कैसे प्रश्ण पूछा जाए परंपुज्य शिलराधनात महराज के शिश्य हैं तो महराजी को पूछ भी नहीं सकते हैं तो एक बार महराजी के पास गए और महराजी स्वाभावी की उत्तर देने लगे बिना प्रश्ण पूछ थेख या कैसे व में उ чय रहा है माराजी बहुत साल पहले जब मैं घंशाम बाबा से मिला है अद्धार कि अन्य संप्रदार के थेते और वरिष्ट उत्तम श्रेनी के महानुभाव राधरानी के भक्त थे राधा गोपी जनवल्लब के आरदना करते थे और वयोवर्द होकर उस अवस्था में भी वो यमुना का जल ले आते थे गोपी जनवल्लब की स्नान हे तुसे वाग परमपुजी राधनात महाराज नवयुवक अवस्था में थे तो उन्होंने गोपी जनव हमारे घंचाम बाबा से का बाल्टी आप दे दीजी हम धर के ले जाते हैं घंचाम बाबा ने का नहीं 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 छोड़ दो मैं ले लूगा महाराजी ने जबरदस्ती ले ली नहीं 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 आप क्यों कश्ट करते हम ले लेते हैं घंचाम बाबा बैट गए नीचे रोते रोते क्यों रोने लगे कहने लगे आप नवयुवक हो पूरा आज जीवन सेवा कर सकते हो प्रभू की मैं बृद्ध हो चुका और कोई सेवा करने योग्य नहीं है कम से कम ये सेवा अब इस अवस्थाने मुझसे मत खीचो हम गोपी जनवलब को और कुछ सेवा नहीं दे सकते केवल जल दे सकते हैं स्नानेतु आज वो भी सेवक से सेवा ले जाए तो हमारा तो अस्तित्व खत्र हुआ मुझे बल्टी लोटा दो महराजी इन भक्त को ये कथा कहकर कहते हैं इसी भाव से श्रीला प्रभूपाजी अन्तिमक्षन तक भागवत की व्याख्या करते थे ये भाव से कि मेरे शिश्य जो है नव्यूवक हैं आजीवन सेवा कर सकते हैं पर हम अब मरनास्त अवस्था में शैया अवस्था में लेटकर हम कोई सेवा नहीं कर सकते परंदु जिवा से भागवत का पठन तो अवश्य हो सकता है व्याख्या तो हो सकती है अंतकाल तक हम करेंगे ये भक्त हमसे कह रहे थे दो बाते एक तो प्रभुपाजी की महानता और दूसरे कैसे गुरु अंतर्यामि चेत्य गुरु के मनों अभिन्य सुरूप होकर संशे जो चित्म है उनका निवारन बिना पूछे उन्होंने उन्मूलित कर दिया समाधान प्रस्तुती कर दिया समस्या का समाधान तो जिन कमरे में प्रभुपाजी ये भागवत की व्याख्या किये हैं तिरोभाव की अवस्था में भी वो प्रभुपाद हाउस हैं बरंदावन में तो उन कमरों में जाकर प्रार्थनात्मग भाव से प्रभुपाजी का स्वरण करके नाम जपना ग्रंत पढ़ना ये प्रत्यक्ष संपर्ख जोड़ना है आचारियों के चरणों से आइंद्र प्रभु उनके एक कमरे में भक्त कहते हैं आइंद्र प्रभु केवल तीन स्थान में होते थे मंदिर के प्रांगन में बातरुम में अत्वां के कमरे में 24 बरस आइंद्र प्रभु केवल इन 3 स्थानों में पाए जाते थे कहीं बार गए नहीं मंदिर का प्रांगन छोड़कर कहीं नहीं गए 24 घंटे कीर्टन में लगे होते थे बातरूम में अच्छा बहां नहीं तो मंदिर में कीर्टन दोनों नहीं तो कम्रे में और उग कम्रे में कैसे भजन करते थे ओहो हो आइंद्र प्रभु के भजन शैली के विशे में मानो ये एक सब्ता का शिर्शक हुआ जिस वर्ष आइंद्र प्रभु तिरोभावित हुए उस वर्ष के पुरुशोतम अधिक मास में वो प्रत्य एक दिन 116 माला जपते थे 116 माला प्रत्य एक दिन 2,00,00 नाम और आप तो जानते हैं यह मतलब सरल बात नहीं है सामाने बात नहीं है बहुत कम लोग कर सकते हैं मैं अपनी बात करो तो रुची भी नहीं है इतना नाम जपने की समय प्रभू दे उर्जा शक्ति भी दे और कोई अन्य सेवा भी ना हो फिर भी रुची नहीं है नाम उच्चारण में हम कनाइठागुर प्रभू थोड़ी है श्रीपाद आइंद्र प्रभू बाहर एक बोर्ड लिखते थे कमरे के बाहर if you have chanted 16 rounds मतलब माने जो आए कमरे में खट-खट आने के लिए कहीं बार लोग आए खट-खट आते थे आइंद्र प्रभू से बात करने के लिए तो उनके लिए संदेश if you have chanted 16, please chant 32 if you have chanted 32, please chant 64 if you have chanted 64, please chant 128 and if you have finished that, please leave me alone so I can do mine यदि आप 16, माला कियें तो 32 कीजिए, 32 कीजिए तो 64 कीजिए, 64 कीजिए तो 128 कीजिए और ये भी कर चुके तो मुझे छोड़ दो, मुझे करने दो ऐसे भजन कियें अंदर कमरे में और यदि फिर भी कोई खट-कट आए तो कमरे का दरवाजा खोल कर पूछते थे आइंद्र प्रभू मुझे भगवान से मिलना है, इस से अधिक कोई महत्पूर्ण विशे हो तो मुझे से बात करो और फिर भी लोग आकर खट-कटाते थे बिजली के खंबे में कई बार स्केलिटन प्रत्यक्ष सत्य में नहीं परंतु केवल चित्र बनाया जाता है डेंजर, 440 वोल्ट्स, डू नॉट टच ऐसा एक चित्र उन्होंने दरवाजे पे चिपकाया कि मुझे परिशान मत करो अद्बुद है यदि ऐसा कोई तीवर भजन करे तो उनके भजन कुटीर में कैसी उर्जा शक्ति होगी भक्ती के जो तदिय में है वस्त्र में है, कंठी में है, जपमाला में है उन सद्वईष्णव प्रेमी भक्त आचारे के प्रयोक किये वस्तूओं में है भक्ती भाव, तो कमरे में तो कहना ही क्या तो चौथा विशय ये है कमरा, बैठक, भजन कुटीर इन में शद्धा भाव से, आस्था भाव से, पूर्ण विश्वास के साथ जाकर प्रार्थनात्मक भाव से जुकना, जब करना, गरंत पड़ना और मौन धरन करना वहाँ जाकर ये प्रपंच के जागतिक विशय, पार्थिव विशय बोलने का स्थान नहीं हो कई लोग तो हर स्थान में बग-बग-बग करते रहते हैं जबके समय बढ़-बढ़ करते हैं, गायत्री समय बढ़-बढ़ करते हैं ये सब शास्त्र विरुद है ये संस्कृति के विरुद है, शास्त्र नियम विरुद है हमारे महराजी तो कहते थे जो बख होता है, बख माने बगुला हाँ जो बख पक्षी होता है बगुला वो केवल, बख, बख, बख हमारे महराजी कहते हैं, वो बख बख करता है इसलिए उसके तत्व सिद्धान्त को बख वाद कहा जाता है जिस प्रकार ब्रह्मवाद, मायावाद, इत्यादिवाद, फिलोसोफी बक करने वाले पक्षी के तत्व सिद्दान्त को बकवाद है वोई अब परंपरागत बकवाद हो चुका बकवास तो आज भी यदि कोई ऐसे बड़ बड़े हम क्या करते हैं क्या बकवास कर रहे हैं ये वास्तविक बकवाद है तो विग्रह के सामने भागवतम के कख्षा में गायतरी के समय सेवा कारिय में नामजब करते समय ये सब बहुत गंबिर विशे हैं किनी के भजन कुटिर में प्रवेश करना गिराज की परिक्रमा तुलसी की परिक्रमा लगाना कई बार तो तुलिसीपरिक्रमा यानी कानी चव पापानी में भड बोलते रहते हें हमें लगता है कि Hare Krishna Hare Krishna किर्तन चल रहा है तो हमने तो गालिया स्रीराधा गोविंद प्रेमे ज़डह जैनो भासे अब परिक्रमा करते करते बोल सकते ना आरती, परिक्रमा, मंत्र उचारण, नामजब, कथा, श्रवन, गरंत पठन गिरिराज की परिक्रमा, विग्रह का दर्शन, ये सब बहुती पवित्र अंग है एक टक नजर से, एक आग्रचित से तब वहाँ बगबग करना, बकवास करना, बकवाद करना, बढ़बढ करना ये विशय नहीं है तो ये स्मरण करना है, चार बाते अभी तक करना है, ये समझ लिए पर एक बात क्या नहीं करना है, महत्वपुर्ण, वो भी समझना है तो चार-चार कौन से? वाणी अथ्वा ग्रंथ, स्थापित विग्रह, तदीय का प्रयोग, भजन कुटीर अथ्वा बैठक का प्रवेश अथ्वा दर्शन, पाच्वा और महत्वपुर्ण, आचारी की समाधिए हम कथा के अंतिम दस-बारा मिनिट में है, तो एक आग्र चित्त होकर आप सबसे बिनती है, अनुरोध है, ये ध्यान पूर्वपुर्ण, आप श्रवन कीजिए क्योंकि ये, हम ये नहीं कहरें, हम प्रवक्ता रूप में सेवा कर रहें, इसलिए आप ध्यान पूर्वपुर्ण, आप श्रोता है, शास्त्र प्रवक्ता है, हम सब श्रोता है समाधि की अपारमहिमा समाधि में आचार्य पूर्ण शक्ती से शाश्वत नित्यकाल से नित्यकाल तक वहीं उनका वास है कोई भी आचार्य की समाधि हमें यह जानना है पूर्ण तया वहीं वास करते है श्रीला प्रभुपाजी जब राधादामुदर मंदिर में वास करते थे सन्यास के बाद पर आप सब देखे होंगे वो प्रसिद चित्र जहां श्रीला प्रभुपाजी प्रसाद पाने और खिड़की से किनका दर्शन कर रहे हैं कौन से समादी का श्रीला प्रभुपाजी ने बारं बार नहीं परंतु केवल एक बार ये बात बहुत अद्बुद बात कही श्रीला प्रभुपाजी कहे जब मैं उस कमरे में बैटकर प्रसाद पा रहा था और खिड़की से शिलर रूप गोस्वामी की समाधी का दर्शन प्रार्थना करते करते कर रहा था कि मुझे शक्ति दे दो, मैं विदेश पास्चा ते देश कैसे जाओंगा प्रभुपा जी कहते हैं तब मुझे प्रत्यक्ष सत्य में रूप गोस्वामी का दर्शन गुआ प्रभुपा जी कहते हैं रूप गोस्वामी अप्यर्ड बिफोर मी रूप गोस्वाम प्रकट हुए मेरे समक्ष और मुझसे कहने लगे स्वामी जी निडर होकर आप पाश्चाते देश प्रचार करने जाए महाप्रवु के दिव्य शिक्षाओं का आप प्रचार कीजिए आप सफलता प्राप्त करेंगे क्योंकि हम शट गोस्वामी आपके साथ है यह प्रपाजी स्वयम बोले कि रूप गोस्वामी टोल्ड मी I am with you and you will be successful, you just go and preach, we will guarantee we will guarantee the results तो यदि रूप गोस्वामी चले गये हैं और समाधी में स्थित नहीं है तो दर्शन वही उसी स्थान में कैसे हुआ श्रीला रगुनाद दास गोस्वामी का विशेश्मरन हो रहा है श्रीला रगुनाद दास गोस्वामी तिरोभावित हो चुके थे श्रीला जीव गोस्वामी ने समाधी दी और रगुनाद गोस्वामी समाधी देने के बाद मानो उनी की समाधी हो चुकी थी सम्किन हो चुकी थी उसके बाद जीव गोस्वामी के पास आये और कहने लगे हे जीव मेरी इच्छा है कि शरीर के राक को भस्म को तुम राधाकुन के राधा गोबिनात मंदिर में स्थापित करो हम देखते हैं तीन गोस्वामी समाधी राधाकुन में और साथी साथ ये भी देखते हैं कि यहां रगुनात दास गोस्वामी की विशेश समाधी स्थली जहां 24 घंटे कीरतन चलता है राधा गोबिनात मंदिर में राधाकुन में ये दो दो स्थान क्यों विशेश है इसका वैशिष्ट है ये है कि रगुनाद दास गोस्वामी की तो समाधी दी चुकी थी पर समाधी के बाद वो जीव गोस्वामी के पास आए और कहे मेरे शरीप को राक बनाकर अथवा भस्म बनाकर राधा गोपिनात मंदिर में स्थापित करो राधा कुंदर ये मेरी इचा है मानो रगुनाद दास गोस्वामी पूर्ण शक्ति रूप से उस समाधी में स्थित हैं इसलिए तो कहने जीव गोस्वामी से और ये सब तिरोभाव की बात की बात है अच्छा एक और अध्वुद बात तो ये है जिन आचारी की समाधी हम जाते हैं हम सब वो आचारी स्वयम उनिके पूर्वज आचारी की समाधी में जाकर रोए हैं जैसे जानवा मा नित्यानंद प्रभू की अरधांगनी जानवा मा ब्रंदावन छोड़कर जब नवदीब जा रही थी तो सभी ब्रजवासी गवडिय वैश्नव सब को आशिरवाद देकर अथवा आशिरवाद लेकर विदा होकर सब को हाथ जोड़कर प्रणाम कर रही थी उन्होंने फिर राधा गोपिनाथ राधा रमण, राधा गोविंद, राधा दामोदर सभी बिग्रों के दर्शन किये और अंत में वर्नन आता है जानवा मा गई चार समाधी का दर्शन करने है रगुनाद भट को स्वामी काशिश्वर पंडित को स्वामी श्रीला सनातन को स्वामी और शिलरूप को स्वामी और वर्नन आता है कि जानवा मा इन चारो समाधियों में बैट बैट कर गंगा जमुना नेत्र नदी प्रवा बरसाई है वहाँ बैट कर विरह में रो रो कर नदी प्रवाहित की है अश्रुपात की नदी कि हा रूप, हा सनातन हा रुगुनाद भट हा काशिश्व और हम जानवा मा के बैठक समाधि में जाते हैं और वो स्वयम पूर्वज आचारियों की समाधि में गई है श्रीनिवास आचारिय प्रसिद्ध वैश्रमून का तो कहना ही कि जगनात पूरी भाग भाग कर आए और सीधा गए हरिदास ठाकूर के समाधि में और फूट फूट कर रोने लगे जिन्होंने नाम को अपना जीवन सर्वस्व माना नाम का आचरंड भी किये और नाम का प्रचार भी किये हे हरिदास ठाकूर आप नाम में मुझे रुची दे दो ऐसे श्री निवास आचरय जिनके समाधि में हम जाते हैं वो हरिदास ठाकूर के समाधि में जाके श्रद्धा पूर्ण भाववसे परार्थना करते थे समाधि भी भिन भिन प्रकार की एक तो सहधेह समाधि हाँ पूरा शरीर समाधी दी गई ये एक प्रकार हुआ दूसरा प्रकार है अंग समाधी अब ये भी ब्रज की पद्दति में पाया जाता है अंग समाधी कहीं आचारी के कहीं नक मिल जाए अथवा कोई आचारी हम तो पूरा शीर्शक देखिए हमारा पूरा विशय क्या है आचारीों की महिमा उनसे कैसे जुड़े हम उनके मात्व गुरुत्व को कैसे जाने संपरदाय में आचारी की बात क्या उनके शरीर में स्थित अंग के गदादर पंडित की दंत समादी है मानो उनके दात की समादी मतलब गदादर पंडित के चरण धूली और उनके चरित्र का तो क्या कहे है उनके यह दी दात मिल जाए तो हम दात देते हैं उनके दंत की दंत समादी महाप्रवू चैतन्य महाप्रवू की केश सन्यास की समय कटवा में केश समाधी है महापरभु के एक बाल की और हमारे ब्रणावन में मुरारी गुप्त के एक नक्ग की समाधी है नक्ह समाधी नाखुन की समाधी मानो नख नाखुन रखकर महा समाधी मंदिर बांदी गई नाखुन की इतनी महिमा तो उंगली की कितनी महिमा उंगली की इतनी महिमा तो हाथ की इतनी महिमा हाथ की इतनी महिमा चरन की कितनी महिमा चरन की इतनी महिमा तो आचरन की कितनी वहिंदा कहीं आचारे के नक मिल जाए, हडड़ी अस्ती मिल जाए केश मिल जाए दंत मिल जाए उसकी समादी यह दूसरी परकार की समादी पहली सदेह समादी दूसरी अंग समादी अब तीषरा तो बहुत प्रसिद्ध है इसका उनमें पुश्प समादी पुश्प समादी अर्थात कोई वैश्नव जब कोई हार धारन करे माला धारन करे उनका एक पुश्प भी मिल जाए अथवा जैसे कोई वरिष्ट सन्यासी अथवा कोई आचारी तिरोभावित हो रहे हैं इस जगत से और उनकी श्री अंग में जो हार चड़ाया गया उसके लिए एक पुश्प भी मिल जाए तो उसको पुश्प समादी ये हो गई तीसे अब चोथे इसको कहते हैं नाम समादी अधबुद वैश्नव का श्री अंग तो मिला नहीं नक मिला नहीं केश नहीं, अस्ती नहीं दंत नहीं, पुश्प भी नहीं तो क्या वैश्नव के मानो सुवर्ण अक्षर में उनके नाम को स्थापित करके उसके उपर समादी बनेगी इसको स्वृति समादी भी कहते हैं क्योंकि कई वैश्नव हैं जो देह नहीं मिलता पहले के जमाने में ऐसे पाया जाता है कई वैश्नव, कई सादू, कई आचारिय घंगोर वन से यात्रा कर रहे हैं कई घाटी से घिर गए होंगे शरीर मिला नहीं अथवा कोई जानवर पशो ने भख्षित कर दिया खा लिया अथवा कोई आचारिय दुर्भाग्य से मानो डूब गए तो शरीर मिला नहीं तो स्मृती समादी अथवा नाम समादी जहां केवल सुरन अक्षर से उनके नाम को अंकित करके उसके उपर स्मृती बना करून की समादी ये हो गई कितने समादी अब तक एक सदेह दूसरा अंग समादी तीसरा पुष्प चोथा नाम अथवा स्मृती अब पाच्वी समादी है धूली समादी आचारिय वहिष्णों की जय हो धूली समादी अर्थात उनकी चरण की धूली मिल जाए अथवा उनके भजन कुटिर की धूली मिल जाए अथवा उनके जन्म स्थली की धूली मिल जाए उसकी उपर समादी उनके नाम के उनकी स्वृती के उद्धव जी कहते हैं गोपियों की चरण रज की महिमा नहीं रेणुम एकवचन में प्रयोग है गोपियां बहुचन में और उनके चरण रज पाद रेणुम एकवचन में मानो सभी गोपियों के चरण के सब रज न मिल जाए कोई एक गोपि के चरण में एक रज मिल जाए उद्धव जी कहते है बन दे मैं जूब जाता हूँ हमारे श्री चैतन ने महापरवत उनके गुरु महराज के जन्म स्थली कुमार हट में जाकर वहां के धूली लेके आते थे और प्रति दिन पाते थे उसको इतनी वैश्णव की महिमा कि वैश्णव के चरण रज नहीं वैश्णव जहां जन्म लिये हैं उस जन्म स्थली की धूली को महापरव ले आ रहे हैं और अपने गुरु महराज इश्वरपुरी का स्मरन करते करते धूली को थोड़ा थोड़ा करके पाते थे रोज तो इसको कहते हैं धूली समादी तो कितनी समादी हुए पाच अब छटवा इसको कहते हैं तदीय समादी तदीय समादी माने कोई इसकी चर्चा हो चुकी परणतो थोड़ा विस्तार कोई आचार्य की विशेश कोई काटी हो उनकी कमंडलु हो उनकी स्मरण की उनकी कंठी माला हो, जब माला हो अथवा कभी कोपिन हो लंगोटी अथवा कई आचार्य तो यह बहुत सुन्दर है इसको सोहनी समाधी भी कहते हैं ब्रज भाषा में सोहनी माने ज़ाडू हम जो कहते हैं ज़ाडू मारना ब्रज में ज़ाडू नहीं बोलते हैं सोहनी सेवा बोलते हैं क्यों ज़ाडू क्या करता है गंदगी दूर करता है ब्रज का धूली गंदगी है इना है वो तो सोहनी सेवा है मानो निकुंज ब्रज के रज को मानो निकुंज के रज मान कर कई बार तो कई आचारिय जो सोहनी सेवा लगाते थे उनकी तदिये सोहनी समादी है अर्था जिस सोहनी से वो कुंज सोहनी सेवा की हैं ब्रज धूली क जाती है तो उन आचारी की तदिये मानकर उस सोहनी को समाधी देते हैं और उसके उपर तुलसी का मानो एक पौदा रख देते हैं ताकि कोई नी का चरण न लगे आचारी चरण ने स्पर्ष की ये सोहनी जिस पर ब्रजरज लगा हो उसकी इतनी अपार महिमा की समाधी बन गई सोहनी समाधी ऐसे हमारे ब्रजमंडम न भिन-भिन समाधी पाई जाती है कितनी हुई चैटरी अब सात्वी इसको कहते हैं गरंत समाधी कई सुने होंगे दर्शन किये होंगे गरंत समाधी ब्रजमंडमे कई बार ये होता है कि आचारे उने गरंत लिखी है और लिखने के बाद आचारे सोचते हैं कलियुक के मायाबद जीव में सामर्त नहीं है गरंत समझने के लिए तो गरंत लिखने के बाद समाधी दे देते हैं भाषा जिस भाषा में लिखी गई वो जन सामाने पढ़ने ही पाएगा अथवा जो लीलाएं लिखी गई है ये बुद्धी के परे हैं अथवा इतना चित किसी का शुद्ध है नहीं कि ये लिला पढ़ पाए इसलिए आचारी स्वयम गरंत लिखते हैं लाल वस्तर से उसको बांधते हैं पूरी आर्ती दिखाते हैं और उसी गरंत को गरंत समाधी देते हैं कई बार तो ये भी देखा जाता है हमारे ब्रजपद्धती में कि आचारे गरंत लिखते हैं और आदी में ही गरंत आदी रहती है उनकी शरीर पूरा हो जाता है आचारे चले जाते हैं ग्रंत अधूरी हो जाती है तो ऐसे अधूरी ग्रंत को भी ग्रंत समाधी दी जाती है कई बार जिन ग्रंत को लिखे हैं आचारे वो पन्ने खराब हो चुके वातावरन रुतु परिवर्तन के कारण अथवा कभी-कभी छोटे-छोटे चीटी या कीट-पतंग काट लेते हैं, चबाल लेते हैं, तो कागज अथवा वो पत्र जो है ठीक नहीं रहा, तो उन गरंत को लाल कपड़े में बांध कर, आर्ती दिखा कर, पूजा करके, पुष्प चड़ा कर गरंत समादी है, आचारी ब्रजमंडल में है, कितने हुए? साथ, अब आठवा, दुख्द समादी, अब ये दुख्द समादी क्या है? हमारे नरोतम दास्ठाकुर की समादी दुख्द समादी है, राधा गोकुलान नंदिर के प्रांगर में, इसका अरत क्या हुआ? दुख्द समादी, नरोतम दास्ठाकुर इस जगत में शरीर त्यागे है नहीं, नरोतम दास्ठाकुर विरह वेद नामे पिगल गए, जब उनके शिश्य उनका स्नान करा रहे थे, जल के साथ साथ जब शरीर में स्पर्श हुआ, शरीर द्रवित हु और दूद बन गया, उस दूद को समादी दी गई, तो नरोतम दास्ठाकुर जिस प्रकार संत्तु काराम सादेर, वह कुंठ वास, देह इस जगत में छोड़े नहीं, उस प्रकार हमारे नरोतम दास्ठाकुर का शरीर भी मानो गल गया, मानो पिगल गया, द्रवित हो गया, दुगद रूप में परिवर्दित हो गया, उस दूद, उस ख्षीर का समादी, दुगद समादी, ये दुरलब समादी है, पर अंतिम समादी, नौवा, अंतिम समादी, इसको कहते हैं शाखा समादी, शाखा समादी अर्था, जिस ब्रिक्ष के नीचे वैश्णव बैटकर भजन किये हैं, उसकी यदि शाखा मिल जाए उसकी समादी, वैश्णव की महीमा कैसे गा सके, मादवेंद्र पूरी जिस ब्रिक्ष के नीचे बैटकर नाम जपे हैं, गोविंद कुंड में, उस ब्रिक्ष का यदि, और ये तो हम भाड कर या काट कर निकाल नहीं सकते, तो उसको आदरात्मक भाव से समादी, नरोतम दास्थाकुर की का उलेक हुआ, इसलिए एक और बात, खेतुरी स्थान में, जहां नरोतम दास्थाकुर जन्म लिये और कृष्ण प्रेम प्राप्ति भी किये, पद्मा नदी के तक्ट पर, चैतन्य महाप्रभु ने पद्मा दे प्रत्यक्ष नदी स्वरूप को आदेश दिया, कि नरोतम जब आएंगे तो कृष्ण प्रेम मैं तुम्हें दे रहा हूँ, तुम उनको पवा देना, खिला देना, नहला देना, महाप्रभु ने कृष्ण प्रेम पद्मा नदी को दी, पद्मा नदी नरोतम दास्थाकुर जब स्नान करने है तो आए पद्मा नदी ने कृष्ण प्रेम से भिगो दिया उनको उस पद्मा नदी के खेतुरी ग्राम में उस पद्मा नदी के तटपर आज भी वो ब्रिक्ष है जहां नुरुतम दास्थाकूर कृष्ण प्रेम अप्लावित होकर बाहर आए और वहाँ नाम जबे और उस शाखा का एक अंश यदि मिल जाए तो उसकी भी शाखा समादी होगी मादवेंद्र पूरी जिस ब्रिक्ष के नीचे भजन उसकी शाखा समादी अथवा शामकुंड के तटपर पंच पांडव ब्रिक्ष के रूप में विराजमा यदि उसकी एक शाखा एक अंश मिल जाए तो शाखा समादी हमारे इमलिताल जहां महाप्रभू नित्यानंद प्रभू बैठे हैं भजन की हैं यदि उसकी शाखा मिल जाए तो शाखा समादी ऐसा नहीं कि तोड़ना है पर स्वाभाविक मिल जाए तो शाखा समादी उन आचारियों का स्मरन करते हुए तो इस प्रकार वैश्नव आचारिय अध्भूद है भगवान कहते हैं अहम भक्त पराधिनो यस्वत अंत्र इवो द्विजः साधू भी ग्रस्त रिदयम भक्त भक्त जनप्रिय साधवो रिदयम महियम साधू नाम रिदयम तो अहम मत अन्यते न जाननती नाहम ते भ्यो मनागबी हे दुर्वासा प्रभू कह रहे हैं भक्त अहम भक्त पराधिनो मैं अंबरिश महाराज के अधीन हूँ अस्वतंत्र हूँ अरे अंबरीश के अधीन ही अस्वतंत्र नहीं हूँ भक्त के ही वशिभूत नहीं हूँ भक्त ही भक्त जनप्री है भक्त के जो भक्त हैं वो भी मुझे बांग लेते हैं साधू के रिदय में मेरा वास है मेरे रिदय में वैश्णव, शुद्ध वैश्णव का वास है, तुमार रिदय सदा गुविंद विश्राम, मुझे छोड़कर वो और कुछ सोचते नहीं, उनको छोड़कर मैं कुछ और सोचता नहीं तो किस प्रकार आज की कथा का एक द्रिष्टी कोण में, एक श्ठंड में यदि सारांश देखा जाए, हमने कहा वैश्णव की महिमा, चरनरज की महिमा, बिन-भिन स्थानों से, बिन-बिन आचारियों की विशह से कैसे वैश्णव वरिष्ठ हैं, फिर उनसे संपर्ग जोड उनने के पाच तरीके देखें, पहला, वानी अत्वा, ग्रंथ, दूसरा, तीसरा, तदिय, चोथा, भजन कुटीर या बैठक प्रवेश, पाच्वी, समाधी दर्शन, तो अब अगले बार जब ब्रंदावन या नवदी प्या जगनात पूरी जाने का सोभाग्य होगा, औ और भजन कुटीर या बैठक, या तदिय, या समाधी, या ग्रंथ, या लेक, या प्राण प्रतिष्ठित विग्रह, ये सो दिखेंगे न, धाम में, ये देखो, तो उन संबंधी बैश्नव आचारे का स्मरण करके उनके आशिरवात का हम कृपा पात्र हो सके, धन्यवाद अरिकृष्ट अजरे पुरिषुन का दन्यवाद भी करेंगे और और भगवान से प्राथना भी करेंगे गी ऐसे होगे में तुनों पुना आते रहें और हम लोगों को पना सम्नुद बेते रहें वेल्बान फुरी शक्ति और पूरी भफ्ति के साथ, फ्रे और मों उचारन करी है. हरे राम, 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 रे हरे. नहीं प्रौमों स्भुष्णाय हैं तो आप पुरी व्र्यांस से सुनें. आजकर जो संपूल प्रजाद है, मैं पुसको का नाम गोनाज को ने उसको प्राइवित किया है, मैं सारे नाम एक्षा तेतम, उसके बादो एक पर भी बोल गोल कर बता हुआजवाद करेंगे, एक का भुना एन अमातर जी एन राप भुनार जी हूँ, नेहा दामार जी एन अ आप जाते हैं, क्या है? रामनोम्य महाम महत्थव, तो हम लोग यहां तर इस फेकर पर रामनोमी कर च महाम महत्थव, ओसको साथ में दोंनाएगे, तो आप सभी से प्रात्रा अच़ आईए तीसरा प्रभु ने जब लेक्ट कर सफूवाद कीत, उसके पेले तुका से नय हम तो हमने नाम कथा के दारान ये गोशना की थी यहां से इसी स्टेट से कि हमाना जो नया मुझेद है उसके लिए एक जड़े फैल हो चुकी है और उसकी जो बात्रता पे आगे एग्वान स्टेक में जा चुकी है तो उसका प्लान है बिटिए महती अजुति आज्यों मन्य बनने वाला है क्योंकि एक सिर्क बीडिनिंग में चार प्लोर रहेंगे वहां कर मद्र नहींदा और उसके उपर के प्लोर से महां हटों के लिए फ्लैंस रहेंगे यहां पर जो स्नेक्स काउंटर लगा हुआ है वहाँ पर रहेंगे आप उनसे जानकारी ले सकते हैं उनसे मिल करके और फेस्टूम में और पचास फ्लेट्स हैं जो हम लोग अभी उसकी बुकिंग भी ओपन करेंगे तो आप सभी से अनुरोध है आप अगर इंटरेस्टेट है तो उनसे बात कीजिए और प्रशाद के लिए अभी और यह फ्लेट्स जो है यह वन भीच के टू भीच के त्री प्रशाद के लिए पीछे व्यवस्था की गई है अब मेरा जो यह बाया हाथ है इस तरफ से प्रशाद की लाइन लगेगी भीड बहुत ज्यादा है तो मेरा आप सबसे अनुरोध है कि आप लोग पहले जो व्रद हमारे व्रद विक्ति हैं और माताएं हैं आप उनको पहल जाएं श्रील प्रभुपाद की श्रील प्रभुपाद की जाएं इस ग्रेश कनाइठा कर प्रभुपाद की जाएं तो यह जो दस मिनट का डांसिंग किरतन होने वाला है और साथ में प्रषाथ की जो लाइन हो पीछे जो लोग भक्त रुकेंगे किरतन के लिए वो रुकेंगे बाखी लोग पीछे से प्रशाथ के लिए जा सकते हैं और कोई भी स्केज की उपर ना आए, सबी भक्तों से अनुरोध है कि कीर्टन सब लोग नीचे ही करेंगे, स्केज पर कोई भी ना आए, सिर्फ कीर्टन पार्टी स्केज पर नहीं हरे खृष्ण, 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 हर हरे राम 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 हरे रा प्राम राम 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 रे बारे प्राम राम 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 प्रेको आते हमाजिता सली ठाते, त्रेको प्रेकोम maravilहें लुप मिश्मु एंपохणिंगा रिस्मु एंप्रों। कर दो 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 कर प्रीडीन ओ्रीण ओप्रीडिस कर से दो यजर प्रेड braking ढीर कुछ अशनी ट्रप्ली ट्रण सुन्ह – जल एक्षण, जल एक्ष्ण, जल एक्ष्ण, जल एक्ष्ण। जल एक्ष्ण। कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो घाला रहु आऴरें, कर दो आप आए ह।ालración कर दो ताइसे कुझन कर दो कर दो को आए ह।ालります कर दो आह। आए कार दो आए आए ह।ाल Yakव I detal नह कुझन गान 이상 क्रिश्ना नाफ्ट थोड़ विश्वा क 한데 क्रिश्ने घारे तरे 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 परा रिरा्म क्रिश्ना पत्रे शुर्दा वराव कर स रहां। जाया रादे तो मिल्दे श्री रादे जाया रादे तो मिल्दे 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 त ही बार्य, मीर करो हरी बन, हरी बन, हरी बन हरी बन, हरी बन, हरी बन adapted हुए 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 तर लुट निधाय गौर्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार् शीलब्रभुषपाज खीर, शीशिगोनिता खीर, अरंतकोटी गुर्भक्त बिंडिकीर, जै जै स्री राधे श्टाव। अरे शीशिवा। ओर ही राधे श्टाव। अरे श्टाव। और बेखे श्टी श्टी मुनष्ट के महांचे श्टाव। भी ऐद्यार्भुषपाज इता से आयोध्वा जै रहे हैं। ऐल्य श्टाव। गे श्टाव। अरिवा। श्टाव। अरियूर। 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 अरियूर लएक ट्रव मेंटितい क Ball Ball को करते एन एंट मन थक हैवे तो सेयर एंट सेथ सरफ से क्यांप पूल highlight ूरिय वा रपन था जब टेश जा पी और बेस पूल खॉफ डिपो ने देख टेंट से फिशा डेनि-Si, रखे बंट tay अंट सुम्मम्न चैनल टा आट पूल उन्सके को प्डेstar निगडी निगडी करता है निगडी करता है